बिग बॉस 13 फीम पारस च्छाबडा का बयान कहा पवित्र पून्या ने मुझसे शादी वाली बात चुपाई थी जब मैं उसे डेट कर रहा था आखिर ऐसा क्यों किया पवित्र पून्या ने और पारस ने आगे क्या क्या कहा चली जानते हैं पुरी खबर डीटेल में बिग बॉस 14th कंटेस्टेंट पवित्र पून्या ने हाले में बिग बॉस की घर में जाने से पहले अपने एक्स बॉइफरेंड पारस च्छाबडा को लेकर बातचीत की थी और अब ये विशय सुर्ख्या बन चुकी है पावित्र ने पारस को अपनी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती बताई थी जिसके बाद अब पारस ने उनकी इस बयान पर उनकी पृतिक्रिया दी है पारस ने कहा कि जब वो उन्हें गेट कर रहे थी तब उन्हें इस बात की जानकारी नहीं थी कि पावित्रा पहले से ही शादिशुदा है उन्हें इस बात की खबर खुद पावित्रा के पती से लगी इसी के साथ पारस ने आगे बात करते हुए कहा पावित्रा ने सही कहा कि पारस उनकी सबसे बड़ी गलती थे क्योंकि एक शादिशुदा औरत मुझे डेट करके मेरा मजाक नहीं बना सकती जग उनके पती मुझे मैसेज करके कहते हैं आप दोनों जब तक चाहो साथ रह सकते हो लेकिन मेरे से डिवोर्स लेने के बाद ये देखकर मैं हैरान रह गया पारस यहीं नहीं रुके पारस नहीं आगे कहा इसकी बाद मैंने इस बारे में उनसे सीधा सवाल किया और उन्होंने इसे कबूल किया इसके बाद मुझे उनके बारे में एक के बाद एक कई शौकिंग बाते पता चली मुझे अभी अपना मूह नहीं खोलना मैं भी बिसपोट कर सकता हूँ लेकिन समय ही सच बताएगा अब वो बिग बॉस में है अगर मैंने अभी कुछ भी कहा तो चीजे हैं जो मेरे खिलाफ ही हो जाएगी ये अच्छा नहीं है उन्होंने तो मुझे अपनी शादी के बारे में भी छुपाया था आपको बताते चले पवितर पूनिया ने अपने MTV स्प्रिट्स विला सीजन 3 से शुरवात की थी उसी के साथ लव यू जिन्दगी सवारे सब के सपने प्रीतो होंगी जुदाना हम यह है महबती कवर्च काली शक्ती सी गंगा ससुराल सिमर का नागिन 3 बालवे रिटास जैसे कई सारे सीरियल्स में नजर आ चुकी है वैल अब देखना यह है कि बिग बॉस 14 पूटींथ में पवितर पूनिया क्या जलबा विखेटी हैं क्या धामाल मचाती हैं यह दो आने वाले वाक्त में ही पता चलेगा टेलवेजन के लिए गॉसिप्स को जैनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले झाले झाले